नमस्कार, मेरा नाम है सुमित सिंह मेहता, हाजिर हूँ सामने solid state physics रिलेटेड एक और नया लेक्चर लेके। आज का हमारा है लेक्चर नंबर 16। सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं कि आज के इस लेक्चर में हम किस टॉपिक को कवर करने वाले हैं। आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है क्या? Metallic bond. जैसा आप जानते हैं हमारी ये बॉन्डिंग इन सॉलिड वाली सीरीज चल रही है। इसमें हमने सबसे पहले आयनिक बॉन्ड के बारे में डिस्कस किया, उसके बाद हमने कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में डिस्कस किया, और जो आज हम डिस्कस करेंगे वो क्या है? Metallic bond. ओके, नाउ समझते हैं कि ये Metallic bond होता क्या है। नाउ जैसे ही नाम से पता चल रहा है Metallic bond क्या है, किसी मेटल के एटम के बीच जो बॉन्ड होता है उसे हम क्या बोलते हैं? Metallic bond बोलते हैं। अब मेटल क्या होते हैं? जैसे सोडियम, सोडियम क्या है? एक टाइप का एल्कली मेटल है। जैसे कॉपर, एल्यूमिनियम या फिर गोल्ड, ये सब क्या होते हैं? मेटल होते हैं। वो अर्थ मेटल है, कोई एल्कली मेटल होते हैं। तो इनके बीच जो फोर्स लगता है या फिर इनके एटम के बीच जो फोर्स लगता है या फिर जो बॉन्ड बनता है उसी को हम क्या बोलते हैं? Metallic bond बोलते हैं। तो Metallic bond क्या है? Metallic bond का मतलब क्या हुआ? दिस बॉन्ड या फिर metallic bond is formed between, uh, atoms of metal. पहले, सो, पहले इंपॉर्टेंट लाइन लिख लेते हैं, उसके बाद डिस्कस करेंगे कैसे ये बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो पहला यहाँ पर इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखो कि metallic bond, metallic bonds are formed in metal, in metal, ठीक है। कहाँ पाए जाते हैं ये? मेटल में पाए जाते हैं। दूसरा पॉइंट, पॉइंट लिखो, जो Metallic bond होते हैं they are formed by partial sharing of electron. बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। क्या लिखो यहां पर? Metallic bond are formed, metallic bonds are formed by partial sharing. कैसी sharing? Partial sharing of valence electron. कैसे electron? Valence electron. Valence electron बोलते हैं इसको हम, कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन भी बोलते हैं। कौन सा इलेक्ट्रॉन? कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो क्या लिखा हमने? Metallic bond are formed by partial sharing of valence electron या फिर कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन। थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट लिखिए, ये है हमारे पास क्या? Metallic bond आर, इसको हम बोल सकते हैं क्या? They are unsaturated covalent bond. क्या होते हैं ये? अनसैचुरेटेड या बोल सकते हैं अनकम्प्लीट Covalent bond होते हैं। क्या होते हैं ये? Metallic bond are, metallic bonds are incomplete, incomplete, uh, covalent bond, covalent bond या बोल सकते हैं इसको हम कैसे? अनसैचुरेटेड Covalent bond. क्या होते हैं? अनसैचुरेटेड Unsaturated covalent bond, covalent bond, CB मतलब covalent bond, ठीक है। तो ये क्या है, तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पहला पॉइंट क्या है, metallic bond are formed in metal, बहुत सिंपल बात हुई। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या है मेरे पास, metallic bond are formed by partial sharing of valence electron. हम समझेंगे कि पार्शियल शेयरिंग का क्या मतलब हुआ, ठीक है, partial sharing of valence electron. और तीसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है मेरे पास, metallic bond are incomplete covalent bond. ये क्या होते हैं एक्चुअल में, अनकम्प्लीट covalent bond या फिर अनसेचुरेटेड covalent bond होते हैं। नाउ सबसे पहले हेड डालिए क्या, what do you mean by partial sharing of valence electron. तो समझते हैं कि partial sharing of valence electron से क्या मतलब हुआ। ये नोट कर लिया आपने, मैं इसको मिटा रहा हूं। हिंट डालिए partial sharing of valence electron, या फिर सीधे सीधे लिखिए व्हाट वी मीन बाय या फिर what we understand by partial sharing of valence electron, ठीक है। तो ये partial sharing of valence electron बोल रहे हैं हम, क्या है ये, partial, partial sharing of valence electron, ठीक है, partial sharing of valence electron. एक एग्जांपल से सीखते हैं। Let us take an example, let us take an example, एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। बात करते हैं किसकी, एक एल्कली मेटल सोडियम की। सोडियम क्या होता है हमारे पास, एल्कली मेटल होता है 11 सोडियम, ठीक है। एटॉमिक नंबर कितना होता है उसका, 11 होता है। अगर मैं आपसे बोलूं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है तो आपका आंसर क्या होगा, बहुत ही सिंपल होगा। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ सोडियम क्या होता है, one S two, two S two, two P six, दस हो गए, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, थ्री एस वन आ जाएगा, ठीक है। तो क्या होता है, one S two, two S two, two P six, three S one, ठीक है। ये क्या होता है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है। अगर मैं इसके आउटर मोस्ट शेल को देखूं, क्या है, अनकम्प्लीट है, क्योंकि यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन है एस में, सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, और चाहिए इसको कंप्लीट होने के कितने इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन होने चाहिए यहाँ, यानी एक इलेक्ट्रॉन इसे और चाहिए, यानी इसको क्या चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन की क्या है, रिक्वायरमेंट है। अगर मैं इसको ऐसे बनाना चाहूँ सोडियम को, ये क्या है मेरे पास सोडियम, और इसका सिर्फ आउटर मोस्ट सेल बना रहा हूँ, ये क्या है इसकी बैलेंस सेल, और इसमें सिर्फ कितने इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है, कौन सा वाला, ये वाला। अब, अब क्या होगा देखो, अब मैं क्या बनाना चाह रहा हूँ, एक सोडियम का एक पूरा क्रिस्टल बनाना चाह रहा हूँ, या फिर एक सोडियम एटम को दूसरे सोडियम एटम से मिलाना चाह रहा हूँ। तो क्या करूंगा, इस सोडियम एटम के पास एक दूसरा सोडियम एटम लाऊंगा। तो क्या किया मैंने, इसके पास एक दूसरा सोडियम एटम लाया, ठीक है। ये क्या है मेरा कोई एक दूसरा सोडियम एटम है। देखो करेंगे क्या, जैसे ये सोडियम एटम एक दूसरे के पास आएंगे तो इनके पास क्या है, इसके पास भी क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, और इसके पास भी क्या है, एक, क्या बोल सकते हैं इसको हम, बैलेंस इलेक्ट्रॉन है। ये जो इलेक्ट्रॉन है इसी को हम क्या बोलते हैं, <coughs> सॉरी, क्या बोलते हैं हम इसको, बैलेंस इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। या इसको एक और नाम है क्या मेरे पास, कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन। क्यों बोला हमने इसको? क्योंकि क्या होता है ये इस सोडियम के न्यूक्लियस के साथ या फिर एटम के साथ बहुत ही क्या होता है, लेसली बाउंड होता है या फिर वीकली बाउंड होता है, यानी इसको मैं यहाँ से इजीली क्या कर सकता हूँ, रिमूव कर सकता हूँ, इसलिए हमने इसको क्या बोला, बैलेंस इलेक्ट्रॉन या फिर कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन बोला। तो क्या होगा, जैसे ही ये दो सोडियम एटम एक दूसरे के पास आएंगे तो ये क्या कर लेंगे, अपने बैलेंस इलेक्ट्रॉन को एक दूसरे के साथ शेयर कर लेंगे और शेयर करके क्या बनाएंगे, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बनाएंगे। क्या बनाएंगे, देखो क्या बोल रहा हूं मैं, जैसे ये दो सोडियम एटम एक दूसरे के पास आएंगे ये क्या करेंगे, अपने जो मेरे पास क्या है, जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जो क्या है इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे जो उस पर बैलेंस इलेक्ट्रॉन है उसको क्या कर लेंगे, शेयर कर लेंगे और शेयर करने के बाद क्या बना देंगे, एक इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बनाए। किस, किसका फॉर्मेशन करेंगे, एक इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे। इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड का फॉर्मेशन करने का मतलब क्या हुआ कि इस सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ शेयर कर लिया, जो कौन सा वाला था, वन एस वाला था, और इसके पास भी तो एक वन एस वाला इलेक्ट्रॉन है, तो इसने भी क्या कर दिया, अपना एक इलेक्ट्रॉन इसके साथ क्या कर लिया, शेयर कर लिया। और ऐसा करने से क्या हुआ, इसका ये वाला शेल क्या हो गया, कंप्लीट हो गया, यानी फुलफिल हो गया, यानी ये इन्होंने क्या बना दिया, एक यहाँ पर क्या बोल सकते हैं हम, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बनाया। तो कुछ ऐसी कंडीशन देखने को मिलेगी कि ये मेरे पास क्या है, सोडियम एटम और एक इलेक्ट्रॉन ये वाला <clears throat> सोडियम का और दूसरा इलेक्ट्रॉन इस वाले का, ये क्या बना दिया उन्होंने, यहाँ पर एक पेयर बना दिया। हम ये ऐसा ही बोल सकते हैं, इनकी जो आउटर मोस्ट ऑर्बिट है वो क्या कर जाएगी, ओवरलैप कर जाएगी, और उसके ओवरलैपिंग से यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ एक इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बनेगा। तो इनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट क्या करेगी, ओवरलैप करेगी, और ये क्या बना मेरे पास यहाँ पर, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बना। क्या बना, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड। इसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड बोलते हैं। ये तो किसके केस हुई, दो सोडियम का केस हुआ। लेकिन अब मैं अगर यहाँ पर क्या, क्या, क्या करना चाहूँ, एक तीसरा सोडियम इसके पास लाना चाहूँ, क्या करना चाहूँ, अगर मैं यहाँ पर एक तीसरा सोडियम लाना चाहूँ, अज्यूम कर लिया, ओके, कहाँ बनाते हैं, देखो दो सोडियम तो ऐसे हैं, ये रखे हुए हैं, पेयर बना हुआ है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर एक तीसरा सोडियम लाना चाह रहा हूँ, ठीक है, ओके, चलो इधर बनाते हैं। यहाँ पर मेरे पास दो सोडियम है पहले से, <clears throat> कौन कौन से, ये वाले जो उनने बॉन्ड बना रखा है, पेयर बना रखा है, एक ये है मेरे पास, दो सोडियम पहले से हैं, एक सोडियम ये है, और इन दोनों का आउटर मोस्ट सेल ओवरलैप कर रखा है, एक सोडियम ये है, ठीक है, यहाँ पर उन्होंने बना रखा है क्या, इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड। अब मैं एक तीसरा सोडियम ला रहा हूँ, देखो क्या किया, मैं एक तीसरा सोडियम लाया, कहाँ, इसके पास। यहाँ पर मैं क्या लाया, एक तीसरा सोडियम लाया। अब इस तीसरे सोडियम के पास क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है, कौन सा वाला, ये वाला थ्री एस वन वाला, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इनके इलेक्ट्रॉन क्या कर गए हैं, पेयर कर गए हैं। लेकिन इसके पास क्या है, बैलेंस, या फिर बोल सकते हैं खाली सेल है, क्योंकि इसके आगे क्या होगा, देखो अगर मैं इसको आगे बढ़ाऊं, एक थ्री एस वन है तो इसके बाद क्या होगा, एक थ्री पी भी तो होगा इसके पास, होगा three P, one S two, two S two, two P ओके, हाँ, one S two, two S two, two P six, three S two, three P, ठीक है। यहाँ पर क्या होगा, एक थ्री पी होगा, यानी ये जो इलेक्ट्रॉन है वो किसके साथ पेयर बना सकता है, इस थ्री पी के साथ पेयर बना सकता है, यानी इस थ्री पी वाले इस जो मेरे पास यहाँ पर क्या है सोडियम है, इसके थ्री पी में जा सकता है। आंसर है हाँ, जा सकता है। लेकिन क्या इसके पास पेयर बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन है? आंसर है नहीं है, क्योंकि इस, इन दो सोडियम ने पहले ही अपने जो आउटर मोस्ट वाले इलेक्ट्रॉन थे उनके साथ क्या बना लिया है, पेयर बना लिया है। तो अब ये सोडियम एटम इसके साथ पेयर नहीं बना सकते, तो होगा क्या, तो ये इसके साथ कैसे जुड़ेगा? तो यहाँ पर हम थोड़ा सा अजम्पशन करेंगे। हम क्या बोलेंगे कि जो यहाँ पर पेयर बन रखा है ना, ये जो पेयर बन रखा है यहाँ पर, ये अपना वन बाई, ये जो इस सोडियम का जो इलेक्ट्रॉन है ये क्या करेगा, अपना वन बाई पार्ट, या फिर बोल सकते हैं इस पेयर का वन बाई पार्ट तो यहाँ पर यूज होगा, और इसका वन बाई पार्ट किसके साथ यूज होगा, इस सोडियम के साथ यूज होगा। देखो ध्यान से सुनना बात को, क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ इनिशियली यहाँ पर सिर्फ दो सोडियम एटम थे। कितने थे? सिर्फ दो सोडियम एटम थे। फर्स्ट क्लास यहाँ पर पेयर बना हुआ था, ठीक है ना। मैं एक सोडियम एटम और लाया, मुझे क्या बनाना है, सोडियम का क्रिस्टल बनाना है ना एक, तो सोडियम का क्रिस्टल बनाना है तो हमें बहुत सारे सोडियम एटम को जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं तीसरा सोडियम एटम कैसे जोड़ूंगा? देखो अगर मैं यहाँ पर तीसरा सोडियम एटम लाऊं इस तरीके से, ये मैं तीसरा सोडियम एटम लाया, ठीक है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इस इलेक्ट्रॉन के साथ पेयर बनाने के लिए इस सोडियम के पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर क्या बन चुका है, पेयर बन चुका है ना। होगा क्या, लेकिन इसके पास शेल है, क्योंकि इसके पास शेल है, कौन सी वाली शेल खाली है, थ्री पी वाली शेल खाली है, लेकिन इसके पास पेयर बनाने के लिए इलेक्ट्रॉन नहीं है ना। होगा क्या, अब बड़ी ही खूबसूरत सी चीज होगी और हम ऐसा अज्यूम करेंगे, हमारा अजम्पशन होगा, ठीक है। अजम्पशन, इस बॉन्ड को समझाने के लिए हम क्या करेंगे, कुछ अज्यूम करेंगे। क्या होगा, मेरा अजम्पशन होगा। अजम्पशन क्या होगा, हम ये अज्यूम करेंगे कि जो यहाँ पर पेयर बन रखा है, जो यहाँ पर पेयर बन रखा है, ये अपना वन बाई पार्ट पेयर तो इसके साथ है और वन बाई पार्ट पेयर इसके साथ है। क्या बोल रहा हूं मैं कि जो यहाँ पर पेयर बन रखा है ये वन बाई पार्ट इसके साथ है और वन बाई टू पार्ट इसके साथ है, यानी half of electron pair bond यहाँ पर है और half of electron pair bond यहाँ है। यानी ये इलेक्ट्रॉन एक कंप्लीट पेयर दो इलेक्-, दो एटम के साथ एक साथ नहीं बना सकता, ठीक है। हम ये नहीं कह सकते कि इस, क्या बोल सकते हैं, इस सोडियम एटम ने एक इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड इसके साथ बनाया और एक इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड इसके साथ बनाया। हम क्या बोल सकते हैं, इस सोडियम ने आधा इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड इसके साथ बनाया और आधा इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड इसके साथ बनाया। थोड़ा सा अजीब लग रहा है सुनने में, लेकिन ये चीज़ क्या है, अजम्पशन है हमारा, ठीक है। और एक्चुअल में क्या होता है अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। एक्चुअल में क्या होता है, ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके ऑर्बिट में भी मूव करेगा और इसके ऑर्बिट में मूव करेगा। कहने का ये मतलब है, यानी इस इलेक्ट्रॉन का कभी यहाँ होगा इलेक्ट्रॉन और कभी यहाँ होगा। तो कुछ ऐसा हमको देखने को मिलेगा। देखो अगर मैं अज्यूम करूँ कि ये मेरे पास ये वाला सोडियम, इसको मैं लाल से बनाऊँ, जैसा मैं सोच सकता हूँ उस तरीके से मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर मैं इसको किससे बनाऊँ, रेड से बनाऊँ, ठीक है, इस वाले को, और ये भी रेड से है, और इसका भी इसके साथ जो ऑर्बिट है वो ओवरलैप कर रखा है लास्ट वाला, ओके, ये एन ए, ठीक। तो ये जो यहाँ पर इस जो ये वाला सोडियम है, इस सोडियम का जो ये वाला इलेक्ट्रॉन है, कौन सा वाला, ये रेड वाला इलेक्ट्रॉन किसका है, ये बीच वाले का है, ठीक है। ये जो इलेक्ट्रॉन है ये इसके ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ आएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर यहाँ आएगा, ठीक है। यहाँ तो पहले से इसका एक है ही, ठीक है। तो ये जो मेरे पास ये है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये यहाँ भी है और यहाँ भी है। और कहने का मतलब क्या है, ऐसा हम अज्यूम कर लेंगे कि यहाँ पर half of electron pair bond यहाँ है और half of electron pair bond यहाँ है, ठीक है। क्लियर हुई बात, ओके ना। अब देखो, अगर आप ध्यान से यहाँ पर देख पा रहे हो, अगर मैं किसकी बात करता हूँ, सोडियम एटम की बात करता हूँ या फिर सोडियम क्रिस्टल की बात करता हूँ, तो सोडियम क्रिस्टल एक्चुअल में कैसा होता है, BCC होता है, ठीक है, यानी बॉडी सेंटर क्यूबिक सेल। उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, बॉडी सेंटर क्यूबिक सेल। कैसा होता है इसका structure, body centre cubic cell होता है। बॉडी सेंटर क्यूबिक सेल का मतलब क्या होगा, कुछ इस टाइप का हमको देखने को मिलेगा, ओके, इस तरीके से। यहाँ एक एटम, ये सब में क्या होंगे, एक एक सोडियम एटम होंगे, ओके, और एक सेंटर पे। इसका मतलब क्या हुआ कि इन सोडियम क्रिस्टल जो मेरे पास एक सोडियम एटम होता है वो कितने सोडियम एटम के साथ इंटरेक्ट करता है, one by eight sodium atom के साथ क्या करता है, इंटरेक्ट करता है। इसका मतलब क्या हुआ कि वहां पर जो एक मेरे पास इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड होगा उसका एक एटम के लिए कितना पार्ट कंट्रीब्यूट हो रहा होगा, वन बाई एट पार्ट। जैसे यहाँ पर दो एटम जुड़ रहे थे ना, इससे, इस सोडियम एटम से अगर दो एटम जुड़ रहे हैं तो इसका जो इलेक्ट्रॉन पेयर है उसका one by two part each atom के लिए था, फिर ईच सोडियम एटम के लिए था। लेकिन एक्चुअल में, एक्चुअल जो physics होती है उसमें जो हमारे पास सोडियम क्रिस्टल होता है उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, BCC होता है। कैसा होता है, बॉडी सेंटर क्यूबिक सेल होता है। इसका मतलब इन BCC जो मेरे पास एक सोडियम एटम है वो कितने सोडियम एटम से घिरा हुआ है, आठ सोडियम एटम से घिरा हुआ है। कितने, आठ सोडियम एटम। तो उस सोडियम एटम का जो इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड का एक सोडियम एटम के लिए कितना पार्ट होगा, वन बाई एट पार्ट। कितना पार्ट होगा, वन बाई एट पार्ट। इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि इस सोडियम एटम का जो फ्री इलेक्ट्रॉन है, यहां पर अगर मैं क्या है, ये सोडियम एटम है ना, इसका जो फ्री इलेक्ट्रॉन है वो आठ अदर जो एटम होंगे, अदर जो वहां पर उसके नेबरहुड में जो अदर आठ सोडियम एटम होंगे उनके ऑर्बिट में भी क्या कर रहा होगा, वो रिवॉल्व कर रहा होगा, यानी उनके साथ भी क्या हो रहा होगा, वो शेयर हो रहा होगा, ठीक है। तभी वहां पर क्या बनेगा, हमको Metallic bond देखने को मिलेगा, या फिर बोल सकते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड देखने को मिलेगा, ठीक। एक कंप्लीट इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड देखने को नहीं मिलेगा, क्या देखने को मिलेगा, एक शेयर्ड इलेक्ट्रॉन पेयर बॉन्ड, या बोल सकते हैं अगर यहाँ पर आठ है इसके चारों ओर तो वन बाई एट किसके लिए होगा, एक पेयर के लिए होगा। जैसे यहाँ पर वन बाई टू एक पेयर के लिए था, इस पेयर के लिए one by two of electron pair bond, इसके लिए भी one by two of electron pair bond, तो इस केस में कितना होगा, one by eight of electron pair bond होगा, ठीक है। नाउ अब देखो, अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर मैं सिर्फ इसकी बात करता हूँ, सिर्फ दो एटम की बात करता हूँ, तो ये कैसा बॉन्ड हुआ एक्चुअल में, covalent bond हुआ। लेकिन अगर मैं किस कितनी की बात करता हूँ, यहाँ पर कितने एटम हैं इस सोडियम के साथ, दो सोडियम एटम है, एक इधर से एक इधर से, तो इसका मतलब ये यहाँ पर भी है ये इलेक्ट्रॉन और यहाँ पर भी है, यानी इसका वन बाई टू पार्ट यहाँ है, वन बाई टू पार्ट यहाँ है। इसका मतलब ये कैसा covalent bond हुआ, अनसैचुरेटेड covalent bond हुआ, ठीक है। इसलिए हम इस टाइप के बॉन्ड को या फिर इस टाइप के Metallic bond को क्या बोलते हैं, अनसैचुरेटेड covalent bond हुआ। फर्स्ट हमने डिस्कस किया था अनसैचुरेटेड covalent bond, तो इसलिए हम बोलते हैं इसको कैसा बॉन्ड, अनसैचुरेटेड covalent bond बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हुई बात। और हमने क्या बोला था वहां पर कि जो Metallic bond होता है किससे बनता है, पार्शियल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। तो ऑब्वियसली बात है यहाँ पर कैसी शेयरिंग हो रही है, पार्शियल शेयरिंग हो रही है, यानी इसका जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ भी है यहाँ भी है, यानी कैसी शेयरिंग है, पार्शियल शेयरिंग है। और इस केस में इस सोडियम एटम के साथ, इस सोडियम एटम का बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने एटम के साथ शेयर हो रहा है, आठ एटम के साथ शेयर हो रहा है, यानी कैसी शेयरिंग हुई वो, पार्शियल शेयरिंग हुई। तो हम कह देंगे कि यहाँ पर जो मेरे पास Metallic bond है वो कैसे बन रहा है, पार्शियल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बन रहा है। और जो यहाँ पर बॉन्ड है उसको हम एक और नाम बोलते हैं, जिसे हम क्या बोलते हैं, अनसैचुरेटेड covalent bond या फिर <clears throat> अनकम्प्लीट covalent bond बोलते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। नाउ अब देखो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड जैसा हो रहा है, लेकिन इसको हम सिंपल भाषा में भी समझ सकते हैं। एक साइंटिस्ट है जिनका नाम था क्या, ड्रूड। ड्रूड ने इसको एक इलेक्ट्रॉन सी मॉडल की हेल्प से समझाने की कोशिश की। तो हिंट डालिए ड्रूड एक्सप्लेनेशन, ठीक है, हिंट डालिए ड्रूड एक्सप्लेनेशन या फिर एज प्रपोज्ड बाय ड्रूड लिखो। क्या लिखो, एज प्रपोज्ड बाय ड्रूड। क्या लिखेंगे, as proposed by D R U D E, Drude, ठीक है। तो ड्रूड ने क्या किया, कुछ प्रपोज किया, किसके बारे में, इस Metallic bond के बारे में, या फिर बोल सकते हैं मेटल के बारे में। तो उन्होंने क्या बोला कि जो मेटल में जो एटम होते हैं उनके पास क्या होते हैं, बैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, जो कि एटम के साथ बहुत ही लूजली क्या होते हैं, बॉन्ड होते हैं, बहुत लूजली बॉन्ड होते हैं, और वो रूम टेम्परेचर में क्या होते हैं, उस एटम से बाहर निकल जाते हैं। तो उन्हें कुछ इस टाइप का अजम्पशन किया या फिर कुछ इस टाइप की थ्योरी दी। उन्होंने बोला कि अगर मेरे पास यहाँ पर क्या है, एक ये मेटल की शीट है, ये क्या है, मेटल की शीट है, तो इस मेटल की शीट में क्या होंगे, मेटल एटम होंगे। और एक्चुअल में उन मेटल एटम से जो बैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा वो क्या हो गया होगा, वहाँ से बाहर निकल गया होगा। अगर मेटल से, अगर मेटल एटम से जो इलेक्ट्रॉन है, बैलेंस इलेक्ट्रॉन है, बाहर निकल गया तो वहाँ पर क्या होगा, मेरे पास मेटल आयन होगा, ठीक है। तो मुझे मेरे यहाँ पर क्या मिलेगा, कुछ इस तरीके से आयन देखने को मिलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे, कुछ तरीके से आयन देखने को मिलेंगे। क्यों देखने को मिले आयन, क्योंकि इनमें से क्या हो गया है, बैलेंस इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गया है। अब बैलेंस इलेक्ट्रॉन बाहर क्यों निकला, क्योंकि क्या होता है, बहुत ही लूजली बॉन्ड होता है किससे, हम्म, एटम से, ठीक है। तो ये बना देता हूँ मैं यहाँ पर, ये क्या है मेरे पास, मेटल आयन है, इनको हम कर्नेल भी बोलते हैं, ठीक है। नाउ अब देखो यहाँ क्या होगा, हर एटम से एक इलेक्ट्रॉन क्या हो रहा होगा, बाहर निकल। अगर हम सोडियम एटम की बात करें तो सोडियम एटम में सिर्फ कितना बैलेंस इलेक्ट्रॉन था, एक बैलेंस इलेक्ट्रॉन था। तो यहाँ पर हर एटम से एक एक इलेक्ट्रॉन क्या हो गया होगा, बाहर निकल गया होगा। तो इसका मतलब यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन बाहर निकला, ठीक है। अब मैं इलेक्ट्रॉन को इससे डॉट से दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकला, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकला, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से, और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकला, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से, फिर ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर निकला, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से, ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से। और उन्होंने बोला, ड्रूड ने बोला कि ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन या फिर कंडक्टिंग इलेक्ट्रॉन। ये क्या है मेरे पास यहाँ पर, फ्री इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। क्या बोलते हैं हम इसको, फ्री इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। और ये फ्री इलेक्ट्रॉन इस पूरे फ्रेमवर्क में क्या होते हैं, मूव करने के लिए फ्री होते हैं। जितना बड़ा यहाँ पर हमने ये फ्रेम बना रखा है, इस पूरे फ्रेम में ये इलेक्ट्रॉन क्या कर सकते हैं, फ्रीली मूव कर सकते हैं कहीं भी कैसे भी। तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ भी जाएगा, ऐसे भी जाएगा, ऐसे भी जाएगा। अगर आप नेट में देखो ना, एक बहुत ही अच्छा एनिमेशन है इसका, ठीक है, कि वो दिखा रहा है कि फ्री इलेक्ट्रॉन किस तरीके से ऐसे यहाँ पर क्या करता है, मूव करता है, यूँ करके, यूँ करके, यूँ करके, ऐसे करके, फिर यहाँ से ये इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर यूँ करके, ऐसे करके मूव करेगा। यानी फाइनली ये सारे के सारे इलेक्ट्रॉन मिलकर, या फिर बोल सकते हैं फ्री इलेक्ट्रॉन मिलकर क्या बनाते हैं, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन सी टाइप का बनाते हैं। क्या बनाते हैं, एक इलेक्ट्रॉन सी टाइप का बनाते हैं, और जिसे हम क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन सी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन सी बोलते हैं, या फिर क्या बोल सकते हैं इसको हम, फ्री इलेक्ट्रॉन <clears throat> गैस भी बोलते हैं, ठीक। कभी-कभी फ्री इलेक्ट्रॉन गैस या फ्री इलेक्ट्रॉन सी बोलो या फिर फ्री इलेक्ट्रॉन गैस बोलो। और जो ये फ्री इलेक्ट्रॉन है वो किसके बीच मूव कर रहे हैं, जो यहाँ पर मेरे पास क्या है, ये पॉजिटिव आयन है, इनके बीच क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। और ये एक किसके तरह काम करते हैं, वर्क एज ए ग्लू। किसके तरह काम करते हैं, एक ग्लू की तरह काम करते हैं। क्यों करते हैं ग्लू की तरह काम, क्योंकि ये इन, ये क्या है, नेगेटिव, और ये क्या है, पॉजिटिव। तो ये क्या करेंगे, पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच एक इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का फोर्स लगाएँगे, जिसकी वजह से ये जो आयन है एक दूसरे से क्या रहेंगे, जुड़े हुए रहेंगे। क्या रहेंगे, जिस-, जिसकी वजह से एक दूसरे से जुड़े हुए रहेंगे। देखो यहाँ पर नेगेटिव होगा, यहाँ पर बहुत सारे नेगेटिव नेगेटिव क्या होंगे, इलेक्ट्रॉन होंगे। ये, ये, ये इसको उधर की ओर खींचेगा, ये उन इलेक्ट्रॉन को इधर की ओर खींचेगा, तो उनके बाद क्या प्रोड्यूस हो जाएगा, एक बॉन्ड प्रोड्यूस हो जाएगा। किनके बीच, यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है उनके बीच लगने वाले इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन की वजह से यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक बॉन्ड फॉर्म हो जाएगा। यहाँ बोल सकते हैं एक अट्रैक्शन का फोर्स लगेगा और उसी अट्रैक्शन के फोर्स को क्या बोलते हैं हम, Metallic bond बोलते हैं। ये क्या हो गया, एक सिंपल सा एक्सप्लेनेशन हो गया जो आप कक्षा टेंथ या नाइन्थ में पढ़ते हो ना, वैसा वाला एक्सप्लेनेशन। इससे पिछले वाला थोड़ा सा डीप में घुस के था कि एक्चुअल में क्या हो रहा होगा। ओके, तो ये किसकी थ्योरी है हमारी, ड्रूड की थ्योरी है। तो ड्रूड ने ये बोला कि यहाँ पर क्या होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, और फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पर जो मेरे पास क्या है, खाली जगह है इन आयन के बीच, उनके बीच फ्री मूव करते हैं, कहीं भी कैसे भी किधर भी, ठीक है। क्या करते हैं, फ्रीली मूव करते हैं और इनके मोशन की वजह से किसकी तरह काम करते हैं, एक ग्लू की तरह काम करते हैं। ग्लू यानी चिपकाने वाला। किसको चिपका रहा होगा, ये जो है मेरे पास यहाँ पर क्या है, आयन है, इन आयन को क्या कर रहा होगा, चिपका रहा होगा। और क्यों चिपका रहा है, क्योंकि उनके बीच क्या लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का फोर्स लग रहा है, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। अगर आप इसको और से समझना चाहते हो ना, मैं आपको एक, अम, सजेशन दे रहा हूँ, आप जाओ इंटरनेट में जाओ, सर्च करो Metallic bond, क्या खूबसूरत खूबसूरत वहाँ पर एनिमेशन दे रखे हैं कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉन यहाँ पर क्या करते रहते हैं, इस तरीके से मूव करते रहते हैं, ठीक है। यानी ये क्या होते हैं यहाँ पर डीलोकलाइज होते हैं, इनकी लोकेशन फिक्स नहीं होती है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन की ये इस पूरी सरफेस में मूव करने को क्या होता है, स्वतंत्र होते हैं। क्लियर हुई बात। और यही जो इलेक्ट्रॉन है ना, फ्री इलेक्ट्रॉन, यही किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, मेटल के कंडक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इसी वजह से क्या होते हैं, जो मेटल होते हैं बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं। क्यों? क्योंकि इनमें जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या कर रहे होते हैं, इस तरीके से फ्रीली मूव कर रहे हैं। समझ में आ गई बात? ओके, Metallic bond कब बनता है, जब ये जो इलेक्ट्रॉन सी होता है ये यहाँ पर एक ग्लू की तरह काम करता है, और ग्लू का मतलब क्या हुआ, जो ग्लू यानी चिपकाने वाला। और क्यों चिपका रहा है, क्योंकि उनके ऊपर क्या लग रहा है, इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन का फोर्स लग रहा है, और उसी इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन के फोर्स को क्या बोलते हैं हम, Metallic bond बोलते हैं। क्लियर? ओके ना, अब बात करते हैं किसकी, जो Metallic bond से जो मेटल बना उसकी प्रॉपर्टी के बारे में। पहली प्रॉपर्टी तो यही है कि जो Metallic bond होते हैं, Metallic bond की जो बाइंडिंग एनर्जी, किसकी बात करते हैं, अगर हम बाइंडिंग एनर्जी की बात करें तो बाइंडिंग एनर्जी होती है इसकी कितनी, 1 electron volt to 5 electron volt, ठीक है। 1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 5 इलेक्ट्रॉन वोल्ट के बीच होती है, जो कि कम है किससे, which is less than, which is, which is less than किससे, Ionic bond and covalent bond, ionic bond and covalent bond, ठीक है। आयनिक बॉन्ड और covalent bond से क्या है वो कम है, ठीक है। और अगर इनकी बाइंडिंग एनर्जी क्या है, कम है, तो इसका मतलब क्या होगा, इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होगा, आयनिक और Covalent bond से क्या होगा, कम होगा। तो अगला पॉइंट क्या आ जाएगा, melting and boiling point is less than that of ionic and covalent bond नहीं, कोवेलेंट क्रिस्टल है, कोवेलेंट सॉलिड। क्या आ जाएगा, आयनिक एंड कोवेलेंट सॉलिड, ठीक है। जो मेटेलिक हो, जो मेटल होंगे उनकी जो मेरे पास क्या बॉइलिंग और मेल्टिंग पॉइंट होता है आयनिक और कोवेलेंट सॉलिड से क्या होता है, कम होता है, क्योंकि बाइंडिंग एनर्जी क्या होती है, कम होती है। थर्ड क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, they are good conductor of heat and electricity because they have free electron, they are good conductor of heat and electricity, heat and electricity, they are malleable and ductile. ये तो बचपन में पढ़ते थे हम, क्योंकि सॉलिड है, सॉरी मेटल है तो metal are, they are, they have, they are malleable and ductile, ठीक है। ये क्या होते हैं, मेलिएबल होते हैं और डक्टाइल होते हैं, ठीक। और ठीक है, तो ये क्या होगी, इनकी प्रॉपर्टी होगी, कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, ठीक हो गया। ओके, फर्स्ट की तो इंपॉर्टेंट थी, नीचे वाले तो पता ही है हमको, they are good conductor and they are malleable and ductile. Okay, समझ में आ गया कि Metallic bond क्या होता है, ठीक। एक बार आप खुद पढ़ लीजिए इसको बुक से, आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक थैंक यू, धन्यवाद।